My name is Mukesh Yadav. We are going to discuss about agriculture engineering. As per जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है, नो हम लेक्चर्स एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग पे हो चुके हैं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दसवां लेक्चर। ज्योति गुड इवनिंग, आ गए आ गए। Shweta Yadav good evening, good evening Shweta, Jyoti good evening. एक बार उनको क्लियर कीजिए मैम कमेंट बॉक्स सेक्शन को, कमेंट सेक्शन। जय श्री राम। चलिए हम डिस्कस करते हैं। कल हमने डिस्कस कर लिया था, कौन से वाले पार्ट्स को डिस्कस किया था, हैरो वाले पार्ट्स को हमने डिस्कस किया था, सेकेंडरी टिलेज, प्राइमरी टिलेज हमने डिस्कस कर लिया। हम अगर बात करें सेकेंडरी टिलेज की तो वो भी हमने डिस्कस कर लिया। सेकेंडरी टिलेज में कौन कौन से इंप्लीमेंट्स आते हैं तो उनके बारे में भी हमने कुछ पार्ट्स को डिस्कस किया था। अब देखिए एक चीज़ क्लियर है, यहाँ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। मैं पिछले टेन जो लेक्चर लिया है मैंने, उनमें मैं कहता आ रहा हूँ आईबीपीएस में ये क्वेश्चन आता है, एओ में क्वेश्चन आता है, नाबार्ड में क्वेश्चन आया है, तो ये आ कहाँ रहा है मैं बताता जा रहा हूँ, एक्चुअल में है या फिर मैं भी ऐसे ही फेंक रहा हूँ। तो आज से आप लोग के लिए लास्ट जो टेन मिनट है उसमें प्रूव करेंगे कि जो हमने अभी तक टेन लेक्चर पढ़े हैं, टेन लेक्चर जितना पार्ट कवर किया है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का, उसमें से कितने क्वेश्चन आए हुए हैं। बिल्कुल एवरी डे हम लास्ट के टेन मिनट में डिस्कस करेंगे कितने क्वेश्चन आए हुए हैं, किस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं। लास्ट हम फाइव ईयर की डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर हम फाइव फाइव क्वेश्चन ही एवरी डे डिस्कस कर सकते हैं, ज़्यादा हमने अगर लिया तो फिर लेक्चर कवर नहीं कर पाएंगे। तो टारगेट अपना क्या रहेगा लास्ट फाइव ईयर का, पहले एक बार हमने आईबीपीएस के दो दिन या एक दिन में कवर हो जाएगा आईबीपीएस जो जो भी फाइव ईयर में क्वेश्चन आए हैं, फिर हमें प्री पीजी में जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं, नाबार्ड में क्वेश्चन आए हुए हैं, एओ डबल एओ में जितना पार्ट हमने पढ़ा है हमें सिर्फ इसका ही रिजल्ट देना है। एक्चुअल में आप लोगों ने जो डेटा यूज़ किया है या वेस्ट तो नहीं किया है, ऐसा तो नहीं हो सकता कि वेस्ट, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आज हम प्रूफ करके रहेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे आए हुए हैं और आप लोग उनके आंसर भी देंगे। मैं आशा करता हूं कि आप लोग आंसर भी देंगे क्योंकि वो चीज़ हम पढ़ चुके हैं। तो यहाँ जो चीज़ हो रही है वो कंप्लीटली फैक्चुअल है, ट्रूथ है, और अपन जो एग्जाम बेस है हमारा उसी को लेके चल रहे हैं कि आगे ऐसा कोई क्वेश्चन अगर आ जाए अपने सामने तो छूटना नहीं चाहिए। तो आप बिल्कुल रेडी हो? आवाज आ रही है क्लियर? एक बार यस करते जाइए जिन लोगों को समझ में आ गया। पहले हम क्लास डिस्कस करेंगे 40 मिनट, 40 45 मिनट तक, उसके बाद में लास्ट के 10 मिनट हम डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चन सेशन। हमने रखा है क्वेश्चन आंसर सेशन रखा है आईबीपीएस के लिए, pre P IBPS, pre PG, NABARD, AO, double AO, सारी जो एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हुए हैं वही क्वेश्चन हम पूछेंगे। और किसमें से पूछेंगे, जो अभी तक पढ़ा है, लास्ट टेन डेज में हमने पढ़ा है उसी में से।
श्वेता कह रही है thank you. बिल्कुल हमने, क्योंकि जो प्रूफ तो करना चाहिए ना, क्या आ रहा है या क्या नहीं आ रहा, तो बिल्कुल हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे डीपली हर चीज को। ये चीज हमने कवर कर ली थी, किसी ने पूछा था सर यही हमने जो कवर किया था किसमें, प्लाविंग में, और आज हम यही चीज पढ़ रहे हैं उसमें सेकेंडरी टिलेज में, हैरो में। देखिए यहाँ पे हैरो और प्लाविंग में क्या डिफरेंस है। प्लाविंग में हमने प्लाऊ यूज किया था, प्लाऊ में डिस्क कितनी होती है कोई बताएगा? प्लाऊ में डिस्क कितनी होती है? डिस्क होती है प्लाऊ में थ्री या टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, यही होती है। यहाँ नंबर ऑफ डिस्क आपको दिखाई दे रहा होगा, नंबर ऑफ डिस्क कितनी है यहाँ। इसमें अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ डिस्क कितनी है, इसमें ट्वेल्व डिस्क है। नंबर ऑफ डिस्क कितनी है, ट्वेल्व डिस्क है। फाइव हो सकती, सॉरी टेन हो सकती हैं या ट्वेल्व हो सकती हैं। तो यहाँ इसको यूज किया जाता है हैरो पर्पज पे, that mean secondary tillage पे। यूपीएससी जय श्री राम, जय श्री राम वर्मा जी, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए जितना ज्यादा डिस्क होगा तो क्या होगा, उतनी ही वो डीप कम जाएगा। अगर हम सिंगल हल को या सिंगल उसको डिस्क को यूज कर रहे हैं तो ज्यादा डीपली जाएगा। बस हमें क्या मेंटेन करना है, हमें मेंटेन क्या करना है, उसका एंगल मेंटेन करना है, जो हमने कल डिस्कस किया था, किस एंगल पे, टिल्ट एंगल पे कितना रखना है, और दूसरी अगर बात करें तो डिस्क एंगल कितना रखना चाहिए, जिससे प्रॉपर डीपनेस और कितनी सोइल हमें काटनी है उस बेसिस पे हम वर्क करवा सके। यहाँ बात करें दूसरा वाला हमने ये भी डिस्कस कर लिया था, इसका नाम है पटेला। अब इसके बाद में इसको भी हमने डिस्कस कर लिया था। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट पे। ये कौन सा पार्ट था?
हमको ही पता है
वो है हैरो वाला पार्ट था। ये कौन सा वाला पार्ट है? कल्टीवेटर वाला पार्ट है। किस किस को किस नाम से जाना जाता है?
चार साल
26 जून को यूपी कैट, क्या बोल रहे हो ये सूर्यास? चलिए हम बात कर लेते हैं, बिल्कुल उसके बारे में डिस्कस करेंगे जो भी है। हम बात कर लेते हैं कल्टीवेटर की। कल्टीवेटर होते हैं जो कितने वाले होते हैं, थ्री टाइन वाले होते हैं या नाइन टू इलेवन टाइन वाले होते हैं। देखिए थ्री टाइन का मतलब जिनमें ये आप लोग देख रहे हो यहाँ पे थ्री टाइन का से चलाया जाता है, ये चलता है एनिमल से खींचा जाता है। इसको कैस किसके थ्रू यूज किया जाता है, एनिमल पावर यूज की जाती है। कौन से वाली पावर यूज की जाती है? Animal power.
कौन सी देखो
एक्साइटेड हो ना आज क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने के लिए, क्योंकि प्रूफ होना चाहिए ना क्या एक्चुअल में चल रहा है क्या नहीं चल रहा। चलिए हम बात कर लेते हैं, ये क्या है, कल्टीवेटर। अगर इसको बात करें ये कौन सा वाला, ये कल्टीवेटर है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ कल्टीवेट करता है। इसके साथ में ऊपर एक और कवर आता है जिसको हम बोलते हैं बॉक्स, जिसमें यूज करते हैं सीड और फर्टिलाइजर। वो वाला पार्ट हम जब सीडलिंग और सोविंग वाले पार्ट को कवर करेंगे तब डिस्कस करेंगे। यहाँ सिर्फ कल्टीवेटर की हम बात कर रहे हैं। ये कितने टाइम का आता है, थ्री टाइन। थ्री टाइन किसमें यूज किया जाता है, एनिमल के लिए। हो सकता है थ्री टाइन जो कल्टीवेटर है वो ट्रैक्टर से भी यूज किया जाता है। किस कंडीशन में, अगर सोइल हार्ड है उस कंडीशन में हम आप लोग ये देख रहे होंगे थ्री टाइन कल्टीवेटर इसको बोला जाता है, या सेकंड वर्ड में इसको क्या बोला जाता है, थ्री टाइन इसको स्वीप कल्टीवेटर भी बोला जाता है। इसके पीछे क्या रीजन है, पहले तो ये बात बताइए आप लोगों को पिक्चर क्लियर दिख रही है या नहीं दिख रही, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। पिक्चर क्लियर दिख रही है नहीं, ये वाला पार्ट आपको क्लियर दिख रहा है कि नहीं, फिर इसके बाद में डिस्कस करेंगे तब आपको समझ में आएगा। थ्री इसमें टाइन है लेकिन नीचे क्या लगा हुआ है, अभी आवाज आ रही होगी, वो कुछ इश्यू आ गया था, वो इश्यू प्रॉब्लम था, अभी आवाज आ रही होगी। चलिए ठीक है, आप लोगों को ये चीजें दिखाई दे रही हैं बिल्कुल, हाँ आप वॉइस अभी आ गई होगी, आ गई होगी, जल्दी बताइए वॉइस आ रही है ना अभी? ये वाला पार्ट आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये क्लियर हो गया। अब हम बात कर लेते हैं ये कहाँ पे यूज किया जाता है। ये हार्डपन को तोड़ने के लिए एक चीज होती है, इसको बोलते हैं चीजल प्लाऊ, इसको एक बोला जाता है चीजल प्लाऊ। ये इसी टाइप का आता है, उसमें सिंगल टाइन भी होता है या ये कह सकते हैं उसमें थ्री टाइन भी होता है। तो इस वाले प्लाऊ का यूटिलाइज कहाँ करते हैं, क्या यूटिलाइज होता है, उसकी बात कर लेते हैं। वापिस बताएंगे ज्योति, बिल्कुल वापिस बताएंगे, अभी आवाज आ रही नहीं, वापिस इसको डिस्कस कर रहे हैं। हम बात कर लेते हैं, ये तो आपको दिख रहा है, यहां तक ही थे हम, आप लोगों ने यस बोला। अब इसका पर्पस क्या होता है, हमें कभी कभी आ, कुछ चीजें ऐसी होती हैं, फार्म की जो ऊपर वाला पार्ट है उसमें हमने कुछ सोविंग कर रखा है। मान लीजिए हमारे पास में क्या है, ग्राउंड है, ग्राउंड में क्या बो रखी है हमने, ग्रासेस बो रखी हैं। ग्रास आप लोग को पता है ग्राउंड में किस तरह ग्रास होती हैं, जो आ, अपने हाउस के सामने या एक प्लेइंग ग्राउंड जो होता है उसमें ग्रासेज होती हैं। अब उस ग्रास के नीचे क्या बन गया है, हार्डपन, जिसको हमने डिस्कस किया बार बार। एक तो क्या किया, सब सोइल जिसको कहते हैं, सब सोइल पार्ट क्या कौन सा होता है, तो सब सोइल हमने डिस्कस किया। सब सोइल सब सोइल को तोड़ने के लिए अब क्या करेंगे, ऊपर वाली जो लोन है या दूब जिसमें लगी हुई है, ग्रासेज है, उसको तो हटा नहीं सकते, हटाएंगे फिर से हम लोग उसको लगाएंगे तो बहुत टाइम कंज्यूम होगा। अब जो उसमें ग्रासेज में हम वाटर देते हैं वो ऐसा कैसे उसमें फिल रहता है, तो क्यों? क्योंकि जो नीचे वाला पार्ट है इसको क्या कहते हैं, सब सोइल पार्ट कहते हैं। कितनी गहराई पे आ सकता है ये, 40 सेंटीमीटर के बाद में या 40 के नियर बाई हो सकता है, 30 से 40 ये हो सकता है। अब हम बात करते हैं तो इसको कैसे तोड़ें। यहाँ तो ऑलरेडी हम क्या बो रखी है, ग्रासेस हैं, इस वाले पार्ट में तो क्या है, ग्रासेस हैं। ऐसा ही होता है क्रॉप भी होता है, हमें क्रॉप को बिना नुकसान पहुंचाए, उसको विदाउट डिस्टर्ब किए। जीपीएससी एग्रीकल्चर इंजीनियर की एग्जाम में फार्म मशीनरी में क्या पूछेंगे बेटे, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, क्या पूछेंगे। मैं यही बात कर रहा हूं कि जो जो क्वेश्चन पूछे हुए हैं लास्ट फाइव ईयर में एवरी डे डिस्कस करेंगे हम, क्या पूछा गया है हमें भी तो पता चले कि हम लोगों ने जो पढ़ा है उसमें क्या आया। बिल्कुल सब चीजें डिस्कस करेंगे, लेकिन लेवल होगा बीएससी और बीएससी के बाद में जो हम बात कर रहे हैं यूपीएससी, इसका आईबीपीएस वाला या नाबार्ड का या प्री पीजी का, आईसीआर की जो एग्जाम्स होंगी उसी लेवल को कवर करेंगे हम। हाई लेवल की बात कर रहे हैं, डीपली हम उसको डिस्कस करेंगे। सुपरवाइजर वाला पार्ट वो डिस्कस नहीं करने वाले। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सब सोइल की। तो दोनों ही कंडीशन में क्या होती है, सोइल हार्ड होती है, या तो हो सकती है ग्राउंड है उस कंडीशन में या एग्रीकल्चर क्रॉप है उस कंडीशन में। तो हम एग्रीकल्चर क्रॉप को नुकसान ना पहुंचाते हुए, या कह सकते हैं यहाँ पे फार्म पे जो लोन है उसको ना बिना नुकसान पहुंचाए हमें ये हार्डपन तोड़ना है। तो किससे तोड़ेंगे, चीजल प्लाउ यूज किया जाता है, जिसमें या तो सिंगल वो होता है, टाइन होता है, मतलब सिंगल एक टाइन होगा, या उसमें थ्री टाइन भी यूज हो सकते हैं। तो आपको इतना बड़ा इसमें नीचे दिखाई दे रहा होगा, ऊपर वाला पार्ट तो बहुत पतला है जिससे ये कनेक्टेड है, जिससे ये कनेक्टेड है वो तो आप लोगों को दिख रहा होगा, बहुत ही पतला है, ये पार्ट बहुत ही पतला है, ये दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, लेकिन ये वाला पार्ट बहुत बड़ा है। इसकी वजह से क्या होता है, ऊपर वाले जो क्रॉप वगैरह होती हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचता, लेकिन नीचे वाला पार्ट जो होता है जिसको कहते हैं सब सोयल, वो बिल्कुल टूट जाता है। तो ये किसके लिए यूज किया जाता है, सब सोयल को तोड़ने के लिए। और दूसरा पर्पज क्या होता है, ऊपर जो भी क्रॉप्स होती हैं उसको नुकसान ना पहुंचाए। Full form full form of PTO, PTO की फुल फॉर्म पूछ रहा है। जो क्लास हमने ली थी वो कहाँ कहाँ चले गए थे?
पावर ट्रांसमिशन ऑपरेटर, पावर को ट्रांसमिट करता है। ये क्या करता है, पी, पी मतलब पावर, क्योंकि पावर किस किस से आ रही है, क्रैंक ऑपरेटर से जो पावर आ रही है। टी मतलब ट्रांसफॉर्मेशन या ट्रांसमिशन। क्लास कौन सी, हमारे क्लास देखो ना एक बार, तब समझ में आएगा पीटीओ का वर्क क्या होता है, या सिर्फ टाइम पास करने के लिए आ रहे हो यहाँ पे। चलिए ये हमने डिस्कस कर लिया, इसी टाइप का हम डिस्कस करने वाले हैं किसको, चीजल प्लाऊ को, चीजल उसको, हाँ प्लाऊ को, जो किस यूज में आता है हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। चाहे हम बात करें स्वीप कल्टीवेटर की या हम बात करें चीजल प्लाऊ की, दोनों ही यूटिलाइजेशन एवरेज सेम होता है। यहाँ पे नंबर ऑफ ज्यादा होते हैं, इस दो, दोनों का पर्पज क्या होता है डिस्कस कर लिया। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पे, हम बात करते हैं यहाँ पडलर की। पहला और जो है सेकेंडरी उसमें टिलेज में यूज किया जाता है। हम कौन कौन से इंप्लीमेंट्स यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, सेकेंडरी इंप्लीमेंट, जो भी सारे इंप्लीमेंट्स यूज डिस्कस कर रहे हो सेकेंडरी इंप्लीमेंट्स है। पडलर फर्स्ट, सेकंड की बात करें रोटावेटर और रोटो पडलर भी इसको कहा जाता है, रोटावेटर और रोटो पडलर। देखिए चीज क्या है यहाँ पे डिस्कस करने का जो होता है, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो गेट एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग लिए क्या पढ़ें, जो हम पढ़ा रहे हैं वो तो कंप्लीट आएगा ही आएगा। गेट इंजीनियरिंग की अगर हम बात कर रहे हैं, देखिए बात यहाँ पे कर रहे हैं कि कंप्लीट को हम ले रहे हैं, डीपली हम कवर कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम एग्जाम के फ्रेम करने की क्वेश्चंस की बात करें किस तरह फ्रेम किया जाता है, तो प्री पीजी में फ्रेम इतनी डीपली नहीं होता, लेकिन आईबीपीएस और बैंकिंग सेक्टर की अगर हम बात करते हैं, बैंकिंग में जिसमें नाबार्ड बैंक हो गया, या फिर बात करें बाकी जो पब्लिक सेक्टर बैंक एग्जाम लेते हैं, वहाँ वो टर्म्स यूज करते हैं, डीपली जाकर टर्म्स पूछते हैं, तो उनको भी हम डिस्कस करते हैं। तो सभी पार्ट्स को कवर करेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ने वाले। आप बात करो गेट इंजीनियरिंग की, ये पार्ट इसमें से तो आपका कंप्लीट पार्ट करवाया जाएगा, बाकी आप उसको सिलेबस को और ओवरव्यू कर लीजिए, हो सकता है कुछ पार्ट हमसे छूट जाए जो यहाँ पे ना हो, या उसमें एडिशनल कुछ पार्ट हो, तो आप देख सकते हैं। प्लीज सर, आपने बीएससी एग्रीकल्चर कहाँ से की है, उससे क्या करोगे भाई, उससे क्या करोगे, वहां जाओगे? राकेश कुमार, मैंने बीएससी एग्रीकल्चर आरबीएस से की है, बिचपुरी आगरा में है, भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के थ्रू मैंने की है। और दूसरी हम बात पीजी का भी पूछना चाहोगे राकेश, उसके बाद में मैं पिछले पाँच साल से as a assistant professor teaching करवा रहा हूँ देहरादून में, और साथ साथ में कोचिंग्स में भी पढ़ा रहा हूँ। यूपीएससी की प्रिपरेशन चल रही है, मैं मेन दे चुका हूँ, इसके अलावा और क्या क्या चाहिए।
चलिए ठीक है, हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पे पडलर की हम बात कर रहे हैं, हॉइस्ट के, और इसके बाद में रोलर की बात करते हैं। देखिए पहली चीज तो ये कौन से वाले इंस्ट्रूमेंट है, सेकेंडरी टिलेज में यूज होने वाले हैं, पहली चीज। दूसरी की हम बात कर लेते हैं, पहली तो सेकेंडरी टिलेज में, दूसरी हम बात कर लेते हैं कौन कौन से हैं। फर्स्ट आपने को ये दिखाई दे रहा है, ये कौन सा वाला है, इस टाइप का हमने क्या देखा था, कल्टीवेटर भी देखा था। इसको क्या कहते हैं, कल्टीवेटर कम, इसको क्या कहा जाता है, कल्टीवेटर कम पडलर, इसको क्या कहा जाता है, और पडलर कहा जाता है, कल्टीवेटर कम पडलर कहा जाता है। क्योंकि पीछे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा एक पडलर भी साथ में जुड़ा हुआ है, जो क्या करता है, सोइल को मिक्स करने का काम करता है। कल्टीवेटर के बाद में सोइल को मिक्स करने का काम करता है। पडलर कहाँ यूज होता है उसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे ये वाला कौन सा पार्ट है, ये इसको क्या कहा जाता है, इसको रोटावेटर कहा जाता है। रोटावेटर भी सेकेंडरी टिलेज का ही पार्ट है। रोटावेटर, रोटावेटर किसके लिए यूज होता है, देखिए जितने भी यहाँ इंस्ट्रूमेंट होते हैं वहां किस किस के लिए यूज होते हैं। मेन चीज क्या होती है सोइल का, सबसे पहले हमने प्लाउइंग की, प्लाउइंग के बाद में क्या हुआ, प्लाउइंग के बाद में प्रॉब्लम क्या आती है, क्योंकि ढेले बन जाते हैं, या इसको कहा जाता है एग्रीकल्चर या इंजीनियरिंग टर्म में क्या कहा जाता है, एग्रीगेट्स कहा जाता है। एग्रीगेट्स बन जाते हैं सोइल के इकट्ठी, जिसको कहा जाता है, एक साथ में ढेले बन जाते हैं। तो उसको तोड़ना और उसको क्या करना, पार्ट में तोड़ देना, सोइल के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट हो जाने चाहिए, उसको क्या हिंदी में कहते हैं भुरभुरी कर देना, जिसमें जिसकी वजह से या इजीली सीड्स जर्मिनेट हो सके या इजीली जो रूट सिस्टम है वो डेवलप हो सके। तो उसके लिए क्या यूज किया जाता है, यहाँ पे रोटावेटर को भी यूज किया जाता है। ये घूमता है, किसके थ्रू घूमता है, अभी किसी ने पूछा था आंसर देगा ये किसके थ्रू घूमता है, चलिए मैं ही देता हूं, पीटीओ के थ्रू घूमता है। यहां इसको कनेक्ट किया जाएगा, कनेक्ट करने के बाद में पीटीओ से भी कनेक्ट करते हैं इसको साथ साथ में। पीटीओ से कनेक्ट करने के बाद में यहाँ पे इसमें क्या लगे होते हैं, ब्लेड्स लगे होते हैं, बार बार ब्लेड्स क्या करते हैं, काटते हैं। तो पहला चीज तो क्या हो गया, सोइल को मिक्स करने का काम हो गया। दूसरा क्या हो गया, वहां पे अगर रेजिड्यू जो हमने छोड़ा हुआ है, जो घास वास वगैरह छुड़ी हुई है हमने, वो भी इससे कट जाती है और छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाती हैं। इस इसका यूज किया जाता है। इसका यूज आजकल कहीं कहीं पे किसके लिए किया जा रहा है, पडलर के लिए। अब हमने पडलर डिस्कस कर लेना है, पडलर क्या होता है, पडलर भी हमने डिस्कस कर लेना। तो पडलर एक्चुअली कहां पे यूज किया जाता है, पडलर यूज किया जाता है राइस के जो फील्ड में, राइस फील्ड आता है, राइस के फील्ड में पानी भरा हुआ है, पानी भरने के बाद में एक टाइम होता है। सबसे पहले आप लोगों को भी पता है कि हम लोगों ने अगर सो, सोविंग करनी है तो जितना सीड रिक्वायरमेंट होता है उससे ज्यादा उसमें डालते हैं। क्यों? क्योंकि हो सकता है बाद में जर्मिनेट ही नहीं हो, कम जर्मिनेट हो, इसकी वजह से हम प्लांटिंग भी करते हैं। जितनी रिक्वायरमेंट होती है, डिस्टेंस वगैरह हमें मेंटेन रखनी होती है, उससे ज़्यादा हम क्या कर देते हैं, प्लांटिंग कर देते हैं सीड्स, या उसमें ये कह सकते हैं नर्सरी से हमने प्लांटिंग किया तो ज़्यादा हमने क्या कर दिया, प्लांटिंग कर दिया। एग्री हो इसके लिए?
तो अभी क्या होगा, अगर कंप्लीट वहां पे जो हमने सीड फेंक दिया, या फिर ये कह सकते हैं जितने प्लांट हमने वहां ग्रो कर दिए, प्लांटिंग करवा दी, राइस की जो प्लांटिंग करवा दी फील्ड में, वो हो सकता है कंप्लीट जर्मिनेट हो जाए या कंप्लीट डेवलप हो जाए, ग्रो हो जाए। तो हमें क्या करना है, प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करना है। पहली चीज, एक चीज क्लियर हुई, प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करना है। सेकंड चीज क्या होती है, सेकंड उसमें स्टार्टिंग में ग्रासेस वगैरह भी उग जाती है जिसको वीड्स कहा जाता है। वीड्स भी क्या हो गए, ग्रो हो गए। अब दो चीज हो गई, हमें दो पर्पज हो गए, तो इन दोनों पर्पज को फुलफिल करने के लिए क्या किया जाता है, पडलर यूज किया जाता है। पडलर क्या करता है, सोइल को मिक्स कर देता है, ये कह सकते हैं कुछ पार्ट्स को कट कर देता है, जिसमें हम राइस के कुछ पार्ट होते हैं उसको कट कर देता है। ये भी दूसरा कह सकते हैं वीड्स वगैरह को उसमें मिक्स कर देता है सोइल में। तो पहला चीज पडलर का यूज होता होगा क्या, वीड्स को कंट्रोल करना। दूसरा क्या यूज होगा, सोइल को मिक्स करना और एरेशन को बढ़ाना, क्योंकि उसको मिक्स कर दिया सोइल को तो पानी भी उसमें मिक्स हो गया, तो क्या होगी, एयर भी उसमें मिक्स होती है। ज़्यादा एयर मिक्स होने की वजह से या सोइल लूज होने की वजह से अब क्या होगा, सीडलिंग या प्रोडक्शन बेटर होगा। रोटा, कोई मिस्टर्स बोल रहा है, अरुण बोल रहा है रोटामीटर का क्या काम होगा। पहले तो आपने रोटामीटर यूज किया तो रोट वर्क भी आप जानते हो, टर्म को आप डिनोट कर लीजिए। रोटामीटर है, हमने किसको, डायनेमोमीटर को टेस्ट, उसके पावर को जनरेट करने के लिए, पावर को टेस्ट करने के लिए कौन सी चीज यूज करते हैं। चलिए हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। रोटामीटर का काम, मीटर मीटर है तो उसको टेस्ट करने के लिए होगा, रोटा को कितनी स्पीड से चलाना है, बाकी मुझे तो पता भी नहीं है यार इसका। चलिए हम बात कर लेते हैं। यहाँ सेकंड आप लोगों को दिख रहा होगा ये क्या है, रोलर है। अब एक बात, रोलर को क्या, रोलर का यूजेज कहाँ पे होता है, क्यों यूजेज होता है, रिक्वायरमेंट कहाँ पे होती है। तो देखिए हम लोगों ने अगर ग्रासेस वगैरह ग्रो किया है, पहली चीज ग्रासेस ग्रो किया है तो ग्रासेस ग्रो किया है, उसमें क्या हो जाता है, कभी कभार प्लांटिंग करने की वजह से, सॉरी वाटरिंग करने की वजह से कहीं पे गड्ढे हो जाते हैं, कहीं पे आ, वो जिसकी हाइट, हमने क्या किया यहाँ पे पानी छोड़ दिया, पानी छोड़ने की वजह से यहाँ गड्ढा हो जाएगा, या कुछ कंडीशन में क्या हो जाता है, यहाँ पे ग्रास क्या हो जाती है, अपर लेवल पर ग्रो करने लग जाती है। तो रूट सिस्टम को प्रॉपर स्लोप कंडीशन में अगर हमने डाल दिया, उस पर चला दिया, तो जो रूट्स होते हैं वो प्रॉपर जो उठे हुए थे, यहाँ पे इसके ब्रांचेस क्या हुई थी, उठी हुई थी, अब वो क्या हो गई, लेयर पे, उस पे जमीन पे लेट गई है। लेटने की वजह से क्या होगा, उनमें रूट डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे। रूट डेवलप होना स्टार्ट हो गए तो ग्रास, नई ग्रास स्टार्ट हो जाएगी यहाँ से, या ये कह सकते हैं पहले जली हुई सी ग्रास थी तो वो नहीं हो जाएगी। इसके पीछे बहुत से रीजन है। तो ये ग्रासेस का पार्ट है वो नहीं पूछेगा, लेकिन क्वेश्चन अगर इसमें से पूछ सकता है तो ये वाला होगा कि रोटो जो रोलर होता है ये सेकेंडरी टिलेज का पार्ट होता है या प्राइमरी प्राइमरी का पार्ट होता है या सेकेंडरी का। ये क्वेश्चन पूछा पूछा हुआ है शायद, I don't know, इसका कंफर्म नहीं है मुझे, लेकिन पूछा इसी तरह जाएगा। ये तो बिल्कुल आप जानते हो, घर घर की कहानी है, तो इसको तो हर कोई जानता होगा अच्छे से। जो नहीं जानता है वो पूछ सकता है यहाँ पे, जैसे अरुण ने पूछा है।
चलिए हम बात कर लेते हैं, ये इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं, इंप्लीमेंट होते हैं, वो यूज कहाँ किए जाएंगे, सेकेंडरी टिलेज में। इतना हमें याद रखना है। इसका पर्पज, मेरा पिक्चर दिखाने का पर्पज ये है कि इनमें से ही वर्ड आते हैं। जैसे आज क्वेश्चन फ्रेम किए हैं उनमें आप देख सकते हैं, वो एक दो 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 या तीन साल के ही हैं, बाकी हम कल डिस्कस करेंगे, तो उनमें कैसे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं देख सकते हैं। आपको हर तरीके से एक्सपर्ट बना देंगे, अपने मास्टर बना देंगे, अब हो ही नहीं सकता कि कोई क्वेश्चन आप गलत करेंगे। चलिए हम बात करते हैं, समझ में आया तो बोलिए, समझ में आया नहीं आया? हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पार्ट की। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो लास्ट दो साल में या कह सकते हैं या इससे पहले पंद्रह से पहले बहुत बार पूछी जाती हैं। वो कौन सी वाली है? यहाँ ये टर्म दे दिया जाता है, आ, एक इसकी किसी पर्टिकुलर इम्प्लीमेंट्स का नाम दे दिया जाएगा और उसकी वर्किंग एफिशिएंसी पूछ ली जाती है। ये बहुत बार हुआ है, बहुत एक आधा क्वेश्चन आया है, हर बार आया है, तो इसीलिए हमने भी फ्रेम किया है यहाँ पे। आपको भी कभी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और मैंने तो इसी तरह किया कि आपको कभी लाइफ में कभी प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, घुमा के कैसे भी क्वेश्चन पूछे, आए तो सही, पूछे तो सही। तो चलिए देखते हैं फिर इसको भी। समझ में आया? ज्योति बोलिए यस, चलिए ठीक है। हम बात करते हैं stats of working capacity of farm implements. पहले हमने किसको डिस्कस कर लिया था? प्राइमरी सेक्शन को, या प्राइमरी जो इंप्लीमेंट्स थे, प्राइमरी टिलेज वाले जो पार्ट्स थे, उसमें जो यूज किए जाते हैं उनकी वर्किंग एफिशिएंसी हमने डिस्कस कर ली थी। ये कह सकते हैं वर्किंग कैपेसिटी हमने बिल्कुल डिस्कस कर ली थी, की थी कि नहीं की थी? वो भी इंपॉर्टेंट है, ये भी बात कर लेते हैं, इसमें भी क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में मुझे पता नहीं है, सोलह जून को है, वर्मा जी बोल रहे हैं सोलह जून को है, नहीं इसके बारे में पता नहीं है, सोलह जून को है। अभी तो कहाँ कैसे बता रहे हो, वो पहले से दे रखा होगा एग्जाम डेट, बाकी पॉसिबल नहीं है कि जून में कोई एग्जाम होने वाला है, कहीं पे नहीं, यूपी में तो ऐसा ही नहीं है, इतनी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो डोंट वरी। लेकिन हाँ बिल्कुल ये कह सकते हैं जून का जुलाई में जरूर एग्जाम होगा, तो ये तो जल्दी कवर करवा देंगे। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ स्टेट की कौन कौन सा पार्ट, आ, किसकी साइज क्या होती है, वो कितना टाइम कंज्यूम करता है, ये कह सकते हैं एक घंटे में कितना एरिया कवर करता है, या ये कह सकते हैं कि कैपेसिटी मतलब एक हेक्टेयर को कल्टीवेट करने में कितना टाइम लेता है। यहाँ आवर्स में टाइम दिया हुआ है, घंटों में टाइम दिया हुआ है। आपसे क्वेश्चन एक पूछा हुआ था, ज्यादातर देखिए क्वेश्चन यहाँ पूछता है ना, अगर आपको एफिशिएंसी पूछता है तो एक दिन में क्या होती है, अपने कोई बताएगा मेरे को? अगर वर्किंग इफिशियंसी की बात करें तो एक चाहे ह्यूमन की बात करें या मशीनरी की बात करें, कितने घंटे काम करवाया जाता है एक दिन में, ये कोई बताएगा? एग्जाम में भी ऐसा ही आया हुआ था, एक दिन में कितने घंटे वो दे दिया जाता है, वहाँ नोट डाउन करवा दिया जाता है कि एक दिन में आपसे दो घंटे या पाँच घंटे या आठ घंटे या फिर दस घंटे, इनमें से कोई एक है, कोई बताएगा कितने घंटे काम करना करवाना चाहिए, या फिर उनके बेसिस पे ये दिया जाता है। क्योंकि वर्किंग इफिशियंसी अगर आवर्स में गिन रहे हैं तो एक दिन में कितने घंटे चलेगा ये, एक दिन में कितने घंटे चलेगा, किसको इन्वॉल्व करते हैं, इनमें से दो घंटे चलना चाहिए, पाँच घंटे, आठ घंटे या दस घंटे। जल्दी कमेंट करके बताइए, जब तक मैं ये बता देता हूँ। देखिए हम बात कर रहे हैं फर्स्ट डिस्क हैरो। कौन सा वाला डिस्क हैरो? एनिमल से चलने वाला, एनिमल पावर जिसमें यूज होती है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं डिस्क हैरो। डिस्क हैरो में यहाँ पे कितने डिस्क हो सकते हैं, एनिमल वाले में कितने डिस्क हो सकते हैं उसकी बात कर लेते हैं। कितने डिस्क हो सकते हैं, या तो फोर डिस्क हो सकते हैं, या पे एट डिस्क हो सकते हैं, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं, अगर फोर डिस्क होगा तो साइज क्या होगा, सिक्स हंड्रेड एम एम, या उसकी देखिए ये एम एम है ना, उसको कैसे कन्वर्ट करते हैं वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। एम एम को कन्वर्ट करते हैं मीटर में, मीटर से सेंटीमीटर में, या उसको कह सकते हैं पूरा एरिया को कैसे फाइंड आउट करें वो भी बिल्कुल डिस्कस करने वाले हैं। आप लोगों को ये कैसे याद रखना है वो चीज़ें भी बताने वाले हैं। अब बात करते हैं साइज में, 600 से अगर 8 उसमें क्या है डिस्क है तो कितना हो जाएगा उसका साइज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये 1200 mm उसका साइज कवर करेगा। नहीं, श्वेता यादव कह रही है फाइव आवर्स नहीं, आप ये क्या होगा आठ घंटे होगा यहाँ पे, आठ घंटे। और ये अभी जो पिछला लॉकडाउन लगा था उसमें लेबर को भी यही कहा गया कि आप आठ घंटे तक वर्क करेंगे। आठ घंटे के बाद में कुछ कुछ स्टेट्स है जिसमें उड़ीसा, एमपी और ये कह सकते हैं गुजरात, ये वाला जो स्टेट थे उन्होंने ये क्लियर मेंशन कर दिया था कि जो भी लेबर होती है आठ घंटे से ज़्यादा आप काम करवा सकते हैं, अदरवाइज पॉलिसी यही है कि आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करवा सकते। लेकिन उस टाइम क्या करना था, प्रोडक्शन बढ़ाना था एक साथ में, जब वो ओपन हुआ था उस टाइम आप कौन से वाले के लिए बात कर रहे हैं जिसमें मास्क वगैरह बन रहे थे या सैनिटाइजर वगैरह बन रहे थे, वहाँ पे लेबर से आठ घंटे से ज़्यादा आप काम करवा सकते हैं, आठ से बारह तक बेशर्ते। शर्तें क्या थी, वो करना चाहिए, कौन लेबर एग्री है तो वो कर सकता है, लेकिन उसके लिए एडिशनल आपको क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। ये चीज़ क्लियर थी। यहाँ पे भी एग्रीकल्चर में भी आठ घंटे वर्किंग करवाई जाती है, एक दिन में अगर ट्रैक्टर चलेगा तो उसकी भी आठ घंटे ही काउंट की जाएगी। यह आपसे चेंज करवा सकता है, क्वेश्चन में पूछा गया अब तक तो आठ आठ घंटे पूछा गया है, पूछ सकता है पांच घंटे भी पूछ सकता है कि एक ट्रैक्टर पांच घंटे ही एवरीडे चलेगा तो दस हेक्टेयर को कितने दिन में जोत सकता है या कल्टीवेट कर सकता है, हैरोविंग कर सकता है, तो आपसे टर्म दे देगा तो कैसे उसको, ये जो भी डेटा है वो आठ घंटे के अकॉर्डिंग ही होते हैं। और पूछा भी मेंशन किया हुआ है, आ, शायद आज इसमें मैंने फ्रेम किया है कि नहीं, I don't know, बाकी कल हो जाएगा तो किस तरह फ्रेम किया हुआ है वो भी बात कर लेंगे। यहाँ डिस्कस करते हैं वर्किंग कैपेसिटी, एक घंटे में कितना एरिया कल्टीवेट कर देगा, क्या एनिमल के थ्रू जो हैरो चलता है वो 0.18 से 0.
डबल टू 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 ये एरिया एक घंटे में किससे कल्टीवेट किया जा सकता है? डिस्क हैरो जो एनिमल ऑपरेटेड है, यहाँ पे क्लियर दिख रहा है एनिमल ऑपरेटेड। अगर उसमें चार डिस्क हैं तो उस साइज कितनी हो जाएगी? 600 mm। 600 mm होगा तो कितना एरिया कवर कर लेगा? 1.18, और अगर 12 है तो 1.22। तो एवरेज यही दिया, दिया जाए, पॉइंट आपको ये एग्जैक्ट ना दिया जाए लेकिन नियर बाई आपका रिजल्ट होना चाहिए, और कैसे निकलता है वो भी हम बताएंगे। चलिए बात कर लेते हैं वर्किंग कैपेसिटी की। अब वर्किंग कैपेसिटी की बात करें तो कितना 5 टू 6 आवर्स लग जाते हैं एक हेक्टेयर को कल्टीवेट करने में। किसको? एक डिस्क जो एनिमल के द्वारा जो डिस्क हैरो चलता है उससे। चलिए बात करते हैं डिस्क हैरो किससे चलता है? ट्रैक्टर से भी चलता है, ट्रैक्टर में चलता है, उसमें कितने डिस्क हो सकते हैं? डिस्क डिफरेंट होते हैं, हैरो में डिफरेंट होते हैं। फॉरेन की बात करें वहाँ पे पावर जो होता है पर एचपी जो ट्रैक्टर यूज किए जाते हैं वो बहुत हैवी पावर के होते हैं, वहाँ एचपी ज़्यादा होती है तो हैरो वगैरह भी वहाँ पे बहुत आ, बड़े वाले साइज में जिनको कह सकते हैं या जिनमें ज़्यादा डिस्क होती है वो यूज़ किए जाते हैं, तो एरिया भी ज़्यादा कवर करेंगे। यहाँ पे 16 डिस्क वाले यूज़ किए जाते हैं। एवरेज की बात कर रहे हैं, इनकी साइज क्या होगी? 2000 mm। समझ में आ रहा है कि नहीं? शांत कैसे बैठ गए आप लोग? कमेंट करते रहिए, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। यहाँ हम बात करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आना चाहिए। यहाँ बात करते हैं कि एक घंटे में कितना हेक्टेयर कल्टीवेट कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि 0.40 से 0.450, इसका मतलब आधा हेक्टेयर एक घंटे में कर सकता है, आधा या आधा से कम। तो आधा हेक्टेयर कर देगा तो एक घंटे में आधा हेक्टेयर कर देगा तो दो घंटे में कितना कर देगा? कंप्लीट एक हेक्टेयर को, या दो से ढाई घंटे इसमें लगने वाले हैं। एक चीज यहाँ नोट डाउन कर सकते हो। चलिए अभी अपने पास में टेन मिनट है, उसके बाद में अपन क्वेश्चन सेशन स्टार्ट करेंगे। आप अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर करते रहिए जिससे क्वेश्चन आंसर जो सेशन है उसमें वो भी पार्टिसिपेट कर सके। देखते हैं आज जोर आजमाते हैं। मिस्सू भाकर, सॉरी लेट हो गया क्या? हाँ आज लेट हो गए आप, बहुत पंद्रह मिनट लेट आ रहे हो यार, जल्दी आया करो अदरवाइज समझ में नहीं आएगा आपको भी। कल्टीवेटर की बात करते हैं, कौन सा एनिमल ऑपरेटेड, वही एक हमने एनिमल ऑपरेटेड रखा है, एक कौन सा वाला रखा है ट्रैक्टर ऑपरेटेड या पावर ऑपरेटेड जिसको हम बोल सकते हैं ट्रैक्टर पावर ऑपरेटेड। यहाँ अगर हम बात करते हैं इसकी साइज 300 टू 400, कितना एरिया कवर करेगा पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो एट। यहाँ बात करते हैं 12 से 14 घंटे वो लेगा। अब हम बात करते हैं कल्टीवेटर, कल्टीवेटर में कितने टाइन हो सकते हैं, 9 हो सकते हैं या 11 हो सकते हैं टाइन, उसकी साइज भी उसके बेसिस पे होगी। एवरेज अगर हम माने तो 2500 mm क्या हो जाएगा उसकी साइज हो जाएगी, और यहाँ पे वही कवर कितने में कर देगा बी जीरो पॉइंट फोर जीरो से जीरो पॉइंट फाइव। यही अगर हम बात करते हैं यहाँ पे टू से या दो से ढाई घंटे में एक हेक्टेयर को कवर करेगा। अब देखिए दो चीज हमने यहाँ पे थोड़ी सी है जो डिस्कस करने वाली है, आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूज होगा, ये आगे ना हो इसलिए मैं क्लियर कर देता हूं। आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे 2500 है, कितना है 2500 दिखाई दे रहा है ना। ये चीज क्या है, यहाँ पे 2000 है, ये 2500 साइज है, ये 2000 साइज है, कितना है 2000। साइज कम है, क्या है साइज कम है, यहाँ पे साइज कम है, यहाँ साइज ज्यादा है। यहाँ देख रहे हो उतना ही एरिया कवर कर रहा है जितना एरिया इसमें कवर कर रहा है, उतना ही टाइम यहाँ कंज्यूम हो रहा है जितना एरिया यहाँ पे, जितना टाइम यहाँ कंज्यूम हो रहा है। यहाँ पे कोई बता सकता है इसके पीछे रीजन क्या है? ये तो कोई बेवकूफ बनाने वाली बात तो नहीं हो गई। चलिए जल्दी बताइए, कोई बताएगा मेरे को इसका इसके पीछे रीजन क्या है? यहाँ पे साइज कम ज्यादा है लेकिन यहाँ पे जो एरिया कवर हो रहा है दोनों का सेम देख सकते हो। जल्दी कमेंट करके बताइए, जल्दी बताइए, तब तो आप लोगों को समझ में आ रहा है, नहीं तो विष्णु जल्दी बताइए। चलिए तब तक हम इसकी बात कर रहे हैं। हैरो पटेला, हैरो जो पटेला हमने कल डिस्कस किया था, एनिमल ऑपरेटेड हैरो होता है ये, हैरो पटेला एनिमल ऑपरेटेड होता है। किसी को अगर नहीं समझ में आया तो भी नहीं, पिछली स्लाइड पे जाएंगे तो ये हट जाएगा। चलिए बाद में बात करते हैं उसमें किस टाइप से बनाया बना हुआ रहता है। जल्दी आंसर्स कीजिए अपने, जिसको नहीं पता कोई बात नहीं, जो आपका आइडिया है वो तो शेयर कर ही सकते हैं, हम ठीक कर देंगे उसको, नहीं तो आप खुद टैलेंटेड हो सभी लोग। हम बात करते हैं हैरो पटेला साइज की, अगर हम बात करें 1500 से 2000 हो सकता है। बड़े हल हैं, नहीं नहीं बड़े हैं तो फिर टाइम साथ इतना ही क्यों लग रहा है? टाइम दोनों में देखो बड़े हैं, साइज इसकी ज्यादा बड़ी है उतना ही दो से ढाई घंटे लग रहा है, इसकी साइज 2000 है, इसकी 2500, 2000 में भी उतना ही टाइम लग रहा है। इसके पीछे क्योंकि जो हम कैलकुलेट करने जाएंगे ना तब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके पीछे की जो कहानी है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जिसको समझ में आ गई ना उसको एक सारा खेल समझ में आ गया, वो चाहे क्वेश्चन कैसे भी फ्रेम करे एग्जामिनर वो आंसर देगा। चलिए बात कर लेते हैं इसकी कितना एरिया कवर करेगा, 0.20, 0.25, यहाँ पे 4 से 5 घंटे लगेंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसकी, किसी का आंसर्स नहीं आए, एक सूयांश के आंसर आए हैं, लेकिन चलिए अच्छा लगा आपने बोला कि बड़े हल हैं। अब एक चीज हमें यहाँ ध्यान देनी है, सर जी चैनल मोनेटाइज नहीं करवाया क्या? सुपर चैट का ऑप्शन नहीं आ रहा। सुपर चैट करनी है क्या आपको? मोनेटाइज करवा लेंगे, एजुकेशनल चैनल है, इसका हमें इसकी क्या रिक्वायरमेंट है विष्णु?
आप इस पे ध्यान दीजिए ना प्लीज। चलिए बात करते हैं, कोई बताएगा? चलिए हम मैं बताता हूँ। देखिए आप लोगों को पता है कि डिस्क हैरो या यहाँ पे कल्टीवेटर जो होता है, आप लोगों ने चलते हुए तो देखा होगा डिस्क हैरो को, या इसके यहाँ पे ट्रैक्टर जिसमें हल लगे होते हैं पीछे उसको, और जो हैरो लगा होता है उनको चलते हुए कितने लोगों ने देखा है? फिर समझ में आ जाएगा कहानी दोनों के बीच में। देखा है दोनों को चलते हुए डिस्क हैरो में। फिर से पीछे वाले स्लाइड पे जाता हूं एक बार। इसको ये वाला क्या है, कल्टीवेटर, और इसको दोनों को चलते हुए कितने लोगों ने देखा है? कितने लोगों ने देखा है इसको चलते हुए? जल्दी बताइए कितने लोगों ने देखा है? ये वाला इसको बोलते हैं डिस्क हैरो, इसको चलते हुए फार्म पे ट्रैक्टर के साथ में खींचते हुए कितने लोगों ने देखा है? देखिए दोनों चीजों में क्या हो जाता है यहाँ डिफरेंस स्पीड का हो जाता है। स्पीड यहाँ पे ये जिसके पीछे लगा होता है ट्रैक्टर के पीछे, इसकी स्पीड कम होती है क्योंकि यहाँ पे पावर भी ज्यादा लगाना पड़ता है, इसलिए धीरे स्लो चलता है। स्लो चलेगा, इसकी साइज ज्यादा है लेकिन ये क्या करता है, स्लो चलता है, इसकी वजह से एरिया उतना ही कवर कर पाता है जितना कौन सा वाला चलता है, ये वाला स्पीड में चलता है। ट्रैक्टर को आपने देखा होगा इससे स्पीड, क्योंकि इसमें पावर कम लगता है, ये अपने आप में किसी किसी ट्रैक्टर के तो लिफ्ट सिस्टम के पीछे लगाया जाता है, या ये कह सकते हैं किसी किसी के पीछे कहाँ पे लगाया जाता है, उसके हुक में लगा दिया जाता है, वो डायरेक्टली खींचा जाता है। तो यहाँ स्पीड का रोल सबसे बड़ा है, क्योंकि हमने क्या चीज यहाँ पे सो देखा, ये चीज देखा, एनिमल क्या करता है, स्लो चलता है, स्लो चलता है तो ज्यादा टाइम लेगा, या ये भी कह सकते हैं एनिमल की साइज भी कम है, स्लो भी चलता है, इसलिए टाइम ज्यादा लेगा, कम उसको आ, क्या एरिया को कवर करेगा। ये स्पीड पे बहुत मेंटेन करता है। तो हम जो पढ़ने वाले हैं, जो कैलकुलेट करेंगे वो स्पीड बेसिस पे भी होगी। हमें इतना आइडिया होना चाहिए कौन सी चीज में ट्रैक्टर की स्पीड हो सकती है ज्यादा, कौन से में नहीं हो सकती। तो ये तो आप लोगों ने वर्बली देखा होगा, कल्टीवेटर हैरो होता है वो स्पीड से ट्रैक्टर खींचता है, चाहे इसको ये कह सकते हैं क्योंकि मैंने भी चलाया हुआ है, तो सेकंड गियर में भी ये कह सकते हैं कि स्पीड उसकी ज़्यादा होती है, बाकी कल्टीवेटर की जो स्पीड होती है वो कम होती है। तो यहाँ पे देखिए सेम ये ज़्यादा साइज है लेकिन उतनी ही जगह कवर कर, इतना ही कल्टीवेट कर रहा है। यहाँ पे साइज कम है लेकिन दोनों का जो टाइमिंग और ये दोनों चीज़ें सेम है, क्योंकि यहाँ पे साइज का साइज कम है लेकिन स्पीड ज़्यादा होती है। इसके कंपेरिजन में यहाँ पे ट्रैक्टर अगर चल रहा है तो स्पीड ज़्यादा है। समझ में आया? चलिए ठीक है, समझ में आया तो अच्छी बात है, तो लाइक तो कर दीजिए कम से कम। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट की। यहाँ पे कौन कौन सा रोटावेटर, ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए इसकी भी बात कर लेते हैं। रोटावेटर की अगर हम बात करते हैं तो एक रोटावेटर मोस्टली ट्रैक्टर से खींचा जाता है, एनिमल के थ्रू जो रोटावेटर होता है वहां पे यूज नहीं होता, वो छोटे वाले पार्ट्स होते हैं, वो उसके बारे में नहीं पूछा जाता। बिल्कुल रोटावेटर तो एनिमल के थ्रू भी खींचते हैं, ऐसा नहीं है एनिमल के थ्रू नहीं चलता। इंपॉर्टेंट जो है ये वाला पार्ट है, तो इसके बारे में बिल्कुल डिस्कस कर लेते हैं।
अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे रोटावेटर दो टाइप के होंगे, कौन से? एक तो रोटावेटर जो होता है पावर टीलर से, पावर के थ्रू क्या किया जाता है, खींचा जाता है। दूसरा कौन सा रोटावेटर होता है, ट्रैक्टर ऑपरेटेड रोटावेटर होता है। Second power tiller operated, first tractor operated. ठीक है, तो चलिए बात कर लेते हैं। इसकी अगर साइज की बात करें 1500 mm इसकी साइज होती है, और इसकी अगर साइज की बात करें तो 500 से 600 mm क्या होती है, इसकी साइज होती है। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ इसके बारे में भी। ये कितना टाइम लेता है, जीरो या कितना एरिया कवर करता है एक घंटे में, 0.20, और टाइम कितना लेगा, टाइम लेगा 5 आवर्स। यहाँ अगर इसकी बात करते हैं 0.27 और टाइम कित, इसमें टाइम कितने होगा, 11 से 13 आवर्स। सॉरी मैंने टाइम नहीं दिया आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने के लिए, मैं अभी सब स्लाइड के लिए टाइम देता हूँ फिर से आप लोगों को। यहाँ अगर भाकर की बात करें, भाकर एनिमल ऑपरेटेड जो होता है भाकर, उसकी अगर हम बात करते हैं, तूफान आ गया, वेरी गुड ज्योति बोल रही है तूफान आ गया। हम यहाँ पे बात करते हैं 500, इसकी साइज, भाकर की साइज क्या होती है, 500। बात कर रहे हैं यहाँ पे वर्किंग कैपेसिटी की, वर्किंग कैपेसिटी अगर बात करें 0.06, और यहाँ बात कर रहे हैं हम वर्किंग कैपेसिटी पर आवर्स, एक या कितने घंटे लगेंगे एक हेक्टेयर को कल्टीवेट करने में, तो यहाँ बात कर रहे हैं 16 टू 18 आवर्स लगने वाले हैं। I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। सबसे पहले अब एक बात चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो हम कैलकुलेट करेंगे वो बाद में करेंगे, इससे पहले एक चीज समझ लेते हैं। एक हेक्टेयर में कितना एरिया होता है ये इंपॉर्टेंट है। अगर सुपरवाइजर की बात की जाए, कोई स्टूडेंट है, बीएससी वाले को हर कैंडिडेट को पता होगा, नहीं पता है तो वो फिर पढ़ नहीं रहा, अगर ये नहीं पता है तो पढ़ नहीं रहा, क्योंकि यहाँ हर चीज कैलकुलेट होती है वो किस में होती है, पर हेक्टेयर में, या फिर ये कह सकते हैं कितना मीटर मीटर स्क्वायर एरिया है। तो चाहे स्प्रे की बात की जाए या फिर कोई इंसेक्टिसाइड यूज करना है, वॉट एवर कल्टीवेट करना है, कहीं पे भी यूज करना है, सीड यूज करना है, हर जगह पे। तो I hope आपको ये पता होगा दस हजार मीटर स्क्वायर कितना एरिया होता है, ten thousand metre square. Metre के बाद में स्क्वायर लगता है। यहाँ पे किसी भी एरिया को हम डिफाइन करते हैं। एक चीज यहाँ पे क्लियर है, एग्री कोचिंग हाई, एग्री कोचिंग नहीं एग्री कोच, सॉरी वाह जी कोच। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे क्यों हम इसको स्क्वायर में मेंटन मेंशन करते हैं, वो आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि एरिया हमेशा हम अगर डिस्टेंस कवर करें, किसी रोड की बात करते हैं तो रोड क्या होती है, लेंथ होती है, उसको सिर्फ लेंथ को देखा जाता है। यहाँ पे क्या किया जाता है, उसके चारों ओर एरिया को कवर किया जाता है। तो ये वाला और ये वाला इसको कवर, ये मान लीजिए कितना है 500 मीटर है, तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये भी 500 मीटर हो जाएगा। तो अब इसको और इसको कवर किया जाता है, ये कितना हो जाएगा 25 कितना हो गया ये, कोई बताए कितना हेक्टेयर हो गया ये? ये कोई बताएगा कितना हेक्टेयर हो गया? 25 हेक्टेयर, क्योंकि ये दस हजार का, ये सॉरी दस हजार मीटर स्क्वायर होता है, ये कितना है 25 हो गया, तो इसका कितना हो जाएगा ढाई हेक्टेयर ये लैंड हो गया। इसको अगर हम बात करें ढाई हेक्टेयर हो गया। यहाँ फिर से कन्वर्जन की बात करते थे, वन मीटर इक्वल क्या होता है हंड्रेड सेंटीमीटर, वन मीटर इक्वल फिर क्या हो जाएगा वन थाउजेंड मिलीमीटर। हम बार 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 इसको डिस्कस कर रहे हैं, तो ये इसका मतलब आप लोग बता सकते हैं पंद्रह सौ एम एम का मतलब क्या हो गया डेढ़ मीटर, पंद्रह सौ एम एम का मतलब क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव मीटर। अब अगर आपको पूछ लिया जाए मीटर में, हाँ 25 हेक्टेयर ज्योति, बिल्कुल राइट। हम बात कर रहे हैं, आपको अगर एमएम में साइज अगर मीटर में दे दिया जाए तो आप बता सकते हो, हमने एमएम में पढ़ा था, अगर मीटर में दे दिया जाए तो आप बता सकते हो बिल्कुल। चलिए फिर इसको और डिस्कस कर लेते हैं। यार्ड क्या होता है, यार्ड को बोलते हैं गज। इसमें भी कभी कभार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, एक यार्ड डिस्टेंस या फिर लैंड के बारे में पूछ लिया जाता है कितनी लैंड है। तो यार्ड का मतलब ये होता है कि मीटर से थोड़ा सा कम आता है, वन मीटर से थोड़ा सा कम होता है। वन यार्ड मतलब वन गज, वो मीटर से कितना कम हो जाएगा, थोड़ा सा कम होता है, ये कह सकते हैं वन यार्ड इक्वल अगर हम मीटर में करना चाहें zero point nine one double four. अगर इंच को कन्वर्ट करना चाहें इंच को सेंटीमीटर में, तो एक इंच में 2.54, ये कह सकते हैं ढाई सेंटीमीटर होता है किसमें, एक इंच में। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। यूपी से खैरी, हाँ बिल्कुल 2.5 हेक्टेयर, 2.5 हेक्टेयर होगा, 2.5 25 नहीं होगा, 2.5 हेक्टेयर होगा वो। हम बात कर लेते हैं, पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी क्वेश्चन सेशन पे चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी लीजिए जल्दी लीजिए। मैंने ये लो साइड में हो गया हूँ, इसके जो पीछे वाले स्लाइड देखी है उसके का भी ले लेते हैं अपन, ये वाला स्लाइड का ले लीजिए, जल्दी लीजिए। बिल्कुल डेली क्लासेस डेली होती है, same time six o'clock every day engineering की क्लास होती है बिल्कुल। चलिए इसका बैक साइड का भी ये भी ले लीजिए, हमने डिस्कस कर लिया, ये भी ले सकते हैं, ये भी अभी डिस्कस किया है। चलिए तो हम बात करते हैं क्वेश्चन सेशन की, जो हमने आज तक पढ़ा हुआ है उसमें आया है नहीं आया है उसके बारे में बात कर लेते हैं। क्यों नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना भी चाहिए, जो हमने डेटा यूज किया है वो खराब तो नहीं गया है। तो चलिए हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे हर चीज प्रूफ के साथ पे होती है। ले लिया, चलिए ठीक है, कोई अच्छी बात है, लिया आपने। और ये एवरी डे डिस्कस किया जाएगा, क्वेश्चन आंसर जो सेशन होगा एवरी डे लास्ट के टेन मिनट इसके लिए यूज किए जाएंगे।
अभी आप लोगों को दिखाई दे रहा है question answer session, let's crack NABARD IBPS SO pre PG AO double AO exams, या ये कह सकते हैं इस लेवल की किसी स्टेट के लिए जो एग्जाम्स लगती हैं, यूपी के लिए बात कह सकते हैं, एमपी के लिए, छत्तीसगढ़ से भी स्टूडेंट यहाँ पे हैं, तो बिल्कुल लेवल तो सेम ही रहता है ना, चाहे किसी भी, ये फर्स्ट ग्रेड एग्जाम है सारी, तो लेवल तो वही रहने वाला, चाहे कोई एग्जाम हो, चाहे गेट एग्जाम हो, क्वेश्चन तो ऐसे ही पीसी से पूछे जाने वाले हैं, क्योंकि हम लोग कंप्लीट को कवर करवा रहे हैं, कंप्लीट सिलेबस को कवर कर रहे हैं, यहाँ पे पर्टिकुलर किसी को लेकर नहीं चल रहे। प्री पीजी में भी अपने आप में कंप्लीट सिलेबस है, कुछ पार्ट तो प्री पीजी में ये कह सकते हैं एडवांस है, आईबीपीएस में तो कुछ बोला ही नहीं गया क्या लेना है, भैया इंजीनियरिंग है, आप क्या आएगा पता ही नहीं। नाबार्ड में जरूर मेंशन कर रखा है कौन कौन से टॉपिक है, अदरवाइज प्री उसमें ना आईबीपीएस तो कभी मेंशन ही नहीं करता। एग्रीकल्चर दूंगा, फॉरेस्ट्री दूंगा, देगा कहाँ से ये तो हमें भी नहीं पता, लेकिन उनके जो आइडियाज़ हैं, कहाँ से वो क्वेश्चन उठाता है, वो फिर हम लोग बताएंगे लास्ट में, क्योंकि क्वेश्चन देखा है हमने, एक्सपीरियंस है उस बेसिस पे। चलिए तो डिस्कस करते हैं डबल ओ का एग्जाम कब होने वाला है। अभी तो देखो नोटिफिकेशन भी नहीं आया है डबल ओ का, बिल्कुल जल्दी ही होगा। डबल ओ की वैकेंसीज अनाउंस हो चुकी थी, लेकिन उसका नोटिफिकेशन नहीं आया अभी। बाकी आप लोग तैयारी रखिए, ये तो एग्जाम नाबार्ड ग्रेड ए और ग्रेड बी दोनों एग्जाम आने वाले हैं, इस साल एंड तक हो जाएगा। अगर ये सिचुएशन नहीं आती तो अप्रैल मई जून में हमेशा करवा दिया जाता है। लास्ट टाइम तो फरवरी में मेन एग्जाम हो चुका था, फरवरी में मेन सॉरी प्री एग्जाम हो चुका था, मेन फिर कोविड की वजह से बाद में करवाया। और इस बार तो ग्रेड बी भी आने वाला है, जो ग्रेड ए से अगर ये कहें ज़्यादा सैलरी होता है, ज़्यादा पावर होता है, सबसे बेस्ट एग्जाम है, चाहे ये कह सकते हैं यूपीएससी आईएएस के बाद में सेकंड अगर बात करते हैं यहाँ पे एग्रीकल्चर वालों के लिए तो वो नाबार्ड है। पैसा हर चीज़ आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन सेशन की। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया 2015 में, ये कुछ क्वेश्चन हम कल भी डिस्कस करेंगे। ये आईबीपीएस का हमने लिया है, कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं अभी भी आईबीपीएस में जो पूछे गए थे, लेकिन कौन से वाले पार्ट में जो हमने 10 डेज में पढ़ा हुआ है, जो 10 लेक्चर हमने अटेम्प्ट किए हैं, उस वाले पार्ट की हम सिर्फ बात कर रहे हैं। आगे जो 10 लेक्चर होंगे उनमें फिर से हमने क्वेश्चन लेके आएंगे, उस वाले पार्ट्स में कौन कौन से क्वेश्चन, जितना पढ़ा है उतना बताओ, आगे क्यों जा रहे हो, क्यों फालतू की दे रहे हो, तो हम उतना ही ले रहे हैं। ठीक है, हम बात करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट की। दिखाई दे रहा है आप लोगों को? Forces responsible for retention of soil water. Soil water को रिटेंशन करना, रिटेंशन का मतलब उसमें आ, जो कंडीशन पैदा करना कि हाँ सॉइल वाटर कितना रह सकता है, किस लेवल अगर बात करें वहां पे तो किस पे डिपेंड करता है, कौन सा फोर्स रिस्पॉन्सिबल है सॉइल वाटर रिटेंशन के लिए। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है 2015 में। अब कोई बताएगा यहाँ पे आंसर करते जाइए जिसको जो पता है। बहुत सुंदर, कौन बोल रहा है? सुरेंद्र बोल रहा है। तो इसका आंसर आप लोग करेंगे, बाद में आंसर बताया जाएगा।
हम बात करते हैं क्योंकि ये एक चीज हम पढ़ा चुके हैं, ऑप्शन यहाँ देने की रिक्वायरमेंट मुझे भी नहीं लगती कि हमें यहाँ ऑप्शन देना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ हम पढ़ा चुके हैं, पढ़ चुके हैं, मैन्युफैक्चरिंग पढ़ चुके हैं, नो डाउट कोई चीज़ हमने नहीं देखी है या पढ़ी नहीं है, लेकिन टीलर पढ़ चुके हैं तो उसका जो कंपनी का नेम है वो नहीं पढ़ा होगा, अब पढ़ लेंगे, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आंसर इसका दीजिए, इसका आंसर क्या होगा? मतलब सोइल में कितना वाटर रहेगा या रह सकता है, इसके पीछे क्या रीजन है या कौन सा फोर्स है, कौन सा फोर्स यूज होता है, या वो जो फोर्स यूज होता है उस टर्म को क्या कहते हैं। हमने कल चीज एक डिस्कस की थी, सोइल सोइल के पार्टिकल आपस में अटैच रहते हैं, सोइल और मटेरियल के पार्टिकल आपस में अटैच रहते हैं, उनको क्या कहते हैं, डिस्कस किया था। कितने लोग हैं यहाँ पे जिसको पता है सोइल सोइल के दो सोइल के पार्टिकल आपस में अटैच होने को क्या कहते हैं, सोइल और किसी मेटल के पार्टिकल अटैच होने को क्या कहते हैं? क्योंकि सोइल के पार्टिकल आपस में अटैच होंगे बहुत से सारे, तभी तो उसमें क्या होगा, मॉइस्चर ज़्यादा दिन तक रह पाएगी, मॉइस्चर लॉन्ग टाइम तक रह पाएगी। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, और बाहर से एडिशनल जो मैन्योर वगैरह भी यूज करते हैं। जल्दी बताइए, कल हमने डिस्कस किया था, जल्दी बताइए। चलिए हम बात कर लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग, आंसर आने चाहिए जल्दी से। अगर आप ज्योति आपने पढ़ा है, इसको देखा है लेक्चर को भी, विक्रम भी शायद आया था एक इस लेक्चर में। हॉटी क्लास कब होने वाली है पिंगोर, आपको पता है तो बिल्कुल बताइए ना। विक्रम बोला मुझे पता है, हाँ किसी ने किसी ने बिल्लो राम ने बोला है अधेंशन, बिल्कुल राइट। इसके साथ में और कौन सा टर्म होगा? अधेंशन का मतलब क्या होता है? एक और था कोहेंसन, कोहेंसन और अधेंशन किसी ने पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है। कोहेंसन का मतलब होता है सोइल सोइल के पार्टिकल आपस में अटैच होना। दूसरे अगर हम बात करें अधेंशन की, अगर बात करें तो सोइल का पार्टिकल और दूसरा पार्टिकल मेटल का पार्टिकल आपस में अटैच होने को क्या कहते हैं? अधेंशन। ये दोनों ही फोर्स इसके पीछे होते हैं। तो यहाँ अगर हम बात करें इसके आंसर की, कोहेंसन और एक हो जाएगा अधेंशन, इसके आंसर भी मिलेंगे आपको। सेकंड की बात करें manufacturing of Mitsubishi Mitsubishi Shakti tiller किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है? क्वेश्चन आया हुआ है आईबीपीएस 2016 में, क्योंकि टीलर को भी हमने, पावर टीलर को भी हमने डिस्कस कर लिया था। गुड इवनिंग मोनिका, बहुत लेट हो आप, इसको भी हमने डिस्कस कर लिया था। कोई आंसर देगा? चलिए इसका आंसर आप लोग को पता नहीं है तो इसको भी डिस्कस कर लेंगे। इसका जो अगर बात करें, एक कंपनी है, कंपनी का नाम क्या है? टीवीएस कंपनी आप लोगों ने सुनी है? टीवीएस नहीं है लेकिन आप लोगों ने सुना होगा।
ये nineteen sixty six sorry nineteen sixty seven में से मैन्युफैक्चर करे। इंडिया की कंपनी है वीएसटी, इंडिया की कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करती है। आपको आंसर इसका फिर से मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन की, which of the following use for primary tillage, ये तो आप लोग बता सकते हो प्राइमरी टिलेज के लिए कौन सा इंप्लीमेंट यूज किया जाता है। जल्दी आंसर दीजिए, प्राइमरी टिलेज के लिए कौन सा होगा? सर विष्णु बोला, जल्दी आंसर दीजिए। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है 2016 का, 2016 प्राइमरी टिलेज हमने बहुत डीपली डिस्कस कर लिया। प्राइमरी टिलेज के लिए कौन सा इंप्लीमेंट है, सिर्फ एक ही है जिसके सामने बार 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 वही वर्ड लगता है, जिसके सामने नहीं टीवीएस कंपनी नहीं है, वीएसटी कंपनी है। टी हटा के लास्ट में लगा दीजिए, इतना याद रखना है हमें, टी हटा के लास्ट में लगा दीजिए। मैंने वो याद रखने के लिए बोला। जल्दी बोलिए यहाँ पे क्या होगा। प्राइमरी में सब सिर्फ और सिर्फ हमने किसको डिस्कस किया था, प्लाऊ को डिस्कस किया था। जितने भी टाइप के प्लाऊ थे, एमबी प्लाऊ हो गया या रिज प्लाऊ कह सकते हैं, तो सारे प्लाऊ किस में आते हैं, उस किस में आएंगे, प्राइमरी टिलेज में। वहां ऑप्शन भी सिर्फ यही दे रखा था, प्लाऊ, प्लाऊ ऑप्शन है, ऑप्शन में सिर्फ प्लाऊ है। प्राइमरी टिलेज के लिए कौन से यूज करते हैं, हैरो। किसने बोला, एग्री कोच ने हैरो। हैरो तो सेकेंडरी में आज ही आपने क्लास लिया है, अच्छा इसीलिए बोल रहे हो। यहाँ पे कौन सा होगा, प्लाउइंग यूज होगा, वो हमने डिस्कस किया। बार बार मैंने बोला कि क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ से। चलिए इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्लाऊ, बिल्कुल ज्योति बोल रही है प्लाऊ। हाँ सिंगल सिर्फ प्लाऊ है, इसके अलावा जितने भी इंस्ट्रूमेंट है, इंप्लीमेंट है, वो किसके हैं, सेकेंडरी के पार्ट है। लेकिन plough, different kind of ploughs हमने डिस्कस किए, एमबी प्लाऊ हमने डिस्कस किया, रिज प्लाऊ हमने डिस्कस किया, तो सारे वाले प्लाऊ। डिस्क हैरो, हैरो मत लगाइए, हैरो डिस्क प्लाऊ होता है, डिस्क हैरो उसमें नहीं जाता। प्राइमरी टिलेज में डिस्क हैरो नहीं है। हैरो का मतलब क्या होता है, जिसमें डिस्क तो होते हैं लेकिन मल्टीपल डिस्क होते हैं। हैरो एक दूसरा भी बोला जाता है जिसमें डिस्क नहीं होकर क्या होते हैं, वहां पे टाइन्स होते हैं, टाइन यूज किया जाता है। तो हैरो तो बिल्कुल भी नहीं, हैरो टर्म सेकेंडरी के लिए है। चलिए हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। क्वेश्चन नंबर दो लास्ट में और बचे हैं। Question number fourth, land holding of small scale farmer, 2020 के दोनों क्वेश्चन हैं, रिसेंटली आए हुए दोनों क्वेश्चन हैं, तो उनको डिस्कस कर लेते हैं पहले। डिस्क प्लाउ, बिल्कुल डिस्क प्लाउ, प्लाउ सारे आ गए, चाहे एमबी प्लाउ हो जिसको मोल्ड बोर्ड प्लाउ कहते हैं, डिस्क प्लाउ या रिज प्लाउ, कोई सा भी हो गया, वो प्लाउ सारे हैं। बात करते हैं हम लैंड, और ये प्लाउ वाला क्वेश्चन 2008 में फिर से रिपीट हुआ है, दो हजार सॉरी 2018 में फिर से रिपीट हुआ है, ये 2015 का हमने पूछा था।
क्वेश्चन नंबर लैंड होल्डिंग के अकॉर्डिंग मैंने इसको बहुत डीपली डिस्कस किया था, इसमें से क्वेश्चन मिल जाता है हमें बार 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 बार, चाहे इकोनॉमिक की बात करें, चाहे इसकी बात करें, इंजीनियरिंग की बात करें। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं लैंड होल्डिंग के अकॉर्डिंग तो सबसे जो स्मॉल अगर लैंड होल्डिंग होगी एक हेक्टेयर से कम, उसको क्या कहा जाता है? मार्जिनल फार्मर। एक हेक्टेयर से कम को क्या कहा जाता है? Marginal farmer. अगर हम बात करते हैं दो हेक्टेयर से चार हेक्टेयर को क्या कहा जाता है? सेमी मीडियम। और चार हेक्टेयर से दस हेक्टेयर को क्या कहा जाता है? मीडियम। अगर हम बात करते हैं दस हेक्टेयर से अपर वाले को लार्ज फार्मर कहा जाता है। तो हमने क्या छोड़ दिया, एक से लेकर दो हेक्टेयर जिसके पास में है वो किस कैटेगरी में आएंगे? स्मॉल स्केल कैटेगरी में आएंगे। देखिए रिसेंटली का क्वेश्चन है, आपको पता है ये रिसेंटली क्वेश्चन है। मैं हूँ विकास बीएससी उदयपुर से, अच्छा है बीएससी उदयपुर से हो तो फिर तो आंसर देना चाहिए विकास। विक्रम, ये क्वेश्चन आया हुआ है 2020 का। चलिए बात कर लेते हैं हम सॉइल स्ट्रेंथ, सॉइल जो गाढ़ापन होता है, यहाँ पे सॉइल की बात ना करके हम किसी भी की पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट की बात कर सकते हैं, उसके गाढ़ेपन को जो कितना स्ट्रॉन्ग है, कितना ठोस है, अगर उसको चेक करना है हमें तो किसके से चेक करते हैं? चाहे टमाटर ले लीजिए, चाहे एप्पल ले लीजिए, चाहे और किसी फ्रूट की बात करें या यहाँ पे सॉइल की बात करें, तो कौन सा वाला इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। यहाँ क्वेश्चन क्या आया था उसकी बात कर लेते हैं पहले प्लीज। हूं शिवानी बोल रही है वन टू टू, बिल्कुल राइट है। बात कर लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कैसे बनता है। Soil strength is measured by which instrument, कौन से इंस्ट्रूमेंट के द्वारा सॉइल की स्ट्रेंथ को, पावर को मेजर्ड किया गया है, तो वो क्या है? आईबीपीएस इसका 2020 का क्वेश्चन है। चलिए इसको बात कर लेते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे अगर हम बात करें टाइम बहुत ज्यादा हो गया है, डिस्कनेक्ट हो गई क्यों, क्या हुआ, चल रहा है? एक बार देखिए शायद गूगल नहीं चल रहा। चलिए ठीक है, कल डिस्कस कर लेंगे।
डाउनलोड डाउनलोड कर लीजिए कोई वीडियो।
एक बार ओपन करके मैसेज कर दीजिए, बस मैसेज तो छोड़ दीजिए उनको। लाइव चल रहा है क्या भैया, जो बैक वाला जो कर रहा है
हाँ।
गूगल बैंड का पाना पड़ेगा।
बोल एक बार बोल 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 बोल।
देख रहे होंगे, वेट कर रहे हैं।
एंड स्ट्रीम कर एंड स्ट्रीम कर
स्ट्रीम एंड कर दीजिए।
कर दे एंड कर दे। साइज़ कम करूँगा।